नमस्कार, मैं अनिल कुमार तुर्किया vashikaran yantra.com की तरफ से। काफ़ी क्लाइंट आते हैं जो कि ऐसी समस्याएं लेके आते हैं जिसमें कि टाइम बहुत कम होता है और सामने वाली पार्टी की शादी ब्रेक करनी होती है। जी, ये महापाप होता है किसी की शादी को रोकना, लेकिन अगर अपनी ही जान पे बने आए तो शास्त्रों में ऐसा विधान है कि हम ये कर सकते हैं। लेकिन याद रहे, किसी की शादी रोकना तोड़ना ये एक महापाप है। इसको कतई ही इस्तेमाल में ना लाएं जब तक कि आपकी जान पर ना बनाए। अगर ऐसी स्थिति, ऐसी परिस्थिति आपके सामने उमड़ कर आए कि आपको ये करना पड़ जाए कि अपने प्रेमी की शादी रोकने के लिए आपको ये करना पड़े, तो चूकेगा मत। मैं आपको बताऊंगा इसको कैसे करना है। सबसे पहले तो <clears throat> आप ये देखिए कि क्या वो इस लायक है कि ये प्रयोग उस पर किया जाए, क्योंकि ये स्वयं सिद्ध है। इसमें मतलब यूँ समझ लीजिए कि भगवान से आप बातें कर रहे हो। अगर सच में वो इस लायक है कि आप गलती से मतलब कोई ज़बरदस्ती उसकी शादी कर रहा हो या फिर किसी दबाव के कारण उसकी शादी हो रही हो, तो इसको लाना जो है सही रहेगा। अन्यथा अगर वो अपनी मर्ज़ी से किसी और से कर रहा है तो उसे भूल जाने में ही आपकी भलाई है। तो किसी भी परिस्थिति में अगर आपको लगे कि हाँ इसको यूज़ करना है, तो मैं आपको बता देता हूँ ये कैसे काम में लाया जाता है। तो सबसे पहले आती है बात सामग्री की। इसमें आपको 7 कीलें लगेंगी लाल कलर की। अगर ऐसी कील आपको ना मिले तो किसी भी कील पर लाल रंग किया जा सकता है। 2 फोटो खुद बनाइए या फिर उनकी फ़ोटोग्राफ प्रिंट कीजिए। एक चाकू, नींबू, 7 लौंग और एक सुपारी, सुपारी नहीं इलायची। यह है मिट्टी वहाँ की जहाँ पर कि कुत्ते लड़े हों, वहाँ से आप एकदम जैसे ही वो हटे वहाँ से, वहाँ की जो थोड़ी सी मिट्टी उठा कर ले आइए। 2 मिर्ची, इत्र, अगर इत्र ना हो तो कोई भी सुगंधित चीज़ आप डाल सकते हो इसमें। <coughs> सबसे पहले आपको करना क्या है, एक बोतल लेनी है कांच की, याद रहे कांच की होनी चाहिए और कोई नहीं चलेगी। इस मिट्टी में आपको जो है ये चीज़ें जो है ये इंटेंसिफाई करेंगी इस चीज़ को। ये चीज़ें जो है ऑप्शन में है, अगर आप चाहो तो इनको डालना। ये चीज़ें होती हैं अगर आपको जल्दी रिजल्ट चाहिए तो। सबसे पहले आप <clears throat> मिर्ची इसमें डालिए, चाहे टूट जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद जो है नींबू को काटिए।
नींबू को काटने के बाद इसमें जो है रस जो लग जाएगा आपके चाकू पर, उसे 7 बार इनके ऊपर जो है आपको काटना है। 7 बार इसको काटिए। इसके बाद जो है इन दोनों को फोल्ड करके इसके अंदर डालिए। जैसे अभी हमने महिला को अंदर डाल दिया है, माफ़ कीजिएगा पुरुष को भी डाला हमने, अब महिला की बारी है। बिल्कुल ऐसे ही इसको ही फोल्ड करके इसके अंदर डालिए। दोनों जो तस्वीरें हैं वो मैंने अंदर डाल दी हैं। इसके बाद आपको जो इत्र है उसके साथ बूंदें इसमें डालनी है। अगर इत्र ना हो तो कोई भी सुगंधित पदार्थ आप ले सकते हो, और अगर 7 बूंदें भी आपको हिसाब ना आए तो बस थोड़ा सा जो है इत्र इस पर छिड़क दीजिए। ये करते हुए आपको उन चीज़ों का विचार करना है जो आप चाहते हो। जैसे ही आपके मन में भावनाएं आएंगी बिल्कुल वैसे ही असर आपको दिखेगा। इसके बाद आपको करना बस इतना है कि जो 7 कीले हैं इनसे इसको बंद कर देना है। मेरे पास अभी स्टैंड नहीं है इसलिए मुझे ये वीडियो रोक कर जो है करना पड़ रहा है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो मुझे कॉल कर सकते हो। जैसे जैसे आप ये कीले लगाएं आपको एक मंत्र बोलना है इसमें। ओम क्लीम समस्त शत्रुनाम स्तंभिताय ओम क्लीम ओम फट। ये 7 बार मंत्र हो जाएगा आपका। उसके बाद इसको जो है आराम से आप इसमें पैक कर दीजिए। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, अगर आपको इसको जल्दी रिजल्ट देखना हो, इंटेंसिफाई करना हो तो आप ये भी इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर रखिए तो मैं इनको ऐड कर देता हूँ। एक इलायची, 7 लौंग। ध्यान रहे कि इनमें जो लौंग पूरा होना चाहिए, टूटा नहीं होना चाहिए। ये जो इसका अपर पार्ट है ये इसमें होना चाहिए, ये ज़रूरी है। सातों लौंग डाल दीजिए। एक ऐसी रसायन आपने बना दी है जो कि 7 दिनों के भीतर भीतर जो शादी होने वाली है या फिर पहले दिन से आपको असर दिखाना शुरू कर देगी। आप इसमें इलायची और डाल सकते हैं, जितनी इलायची डालोगे उतना ज़्यादा इसका जो है रिजल्ट जल्दी होगा, और लौंग साथ ही रहने चाहिए इसमें। <clears throat> इसके बाद इसको किसी ऐसे स्थान पर रख दीजिए जहाँ की रोशनी ना आती हो सूरज की, किसी ऐसे अंधेरी जगह में जहाँ पर कि सूरज की रोशनी ना आती हो। और रोज़ रात के 12 से 2 बजे के बीच में आपको ये मंत्र इस पर बोलना है। ओम क्लीम समस्त शत्रुनाम स्तंभिताय ओम क्लीम ओम फट। ये वाला जो मंत्र है आप जितना बोलोगे इस पर उतना ही जो है आपको रिजल्ट इसका मिलेगा। अगर कोई भी दिक्कत परेशानी आए तो मुझे कॉल कर सकते हो 9992841625। और आखिरी बात, 100 बातों के एक बात की, जब तक जान पर ना बनी आई हो इसको मत करना, ना किसी दोस्त के लिए ना अपने लिए। ये तभी करना जब आप खुद परेशानी में हो और करो या मरो वाली स्थिति हो। मैं पहले बता दूं, जितने इसके आपको जितना ये आसान लग रहा है कि इसको आप ऐसे कर सकते हो, उतने इसके दुष्परिणाम भी आपके सामने आ सकते हैं। तो तभी कीजिए कि और कोई ऑप्शन ना हो, और तब ये सिंपल सा प्रोसेस आप कर सकते हो। और अगर कोई दिक्कत आए तो मुझे कॉन्टैक्ट जो मेरा लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में उसमें कॉल कीजिए और कोई भी फॉर्म सबमिट कीजिए, तो मैं 24 घंटे के भीतर भीतर इसको बताऊंगा कि आपको कैसे करना है ये सारा कुछ। लेकिन फिर से मैं कहूँगा कि इसको सोच समझ कर ही यूज़ कीजिएगा या फिर यूज़ मत ही कीजिएगा। Thank you.